Hello everyone, welcome to studyiq. So guys, इस वीडियो में हम एक बहुत बड़ा जो कानून है उसके बारे में पढ़ेंगे। आपको सबको पता है कि देश भर में बहुत सारे रेप केसेस जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं और ऐसा ही अभी एक रिसेंटली केस हमें वेस्ट बंगाल में देखने को मिला था। और वेस्ट West Bengal Govt ने अभी रिसेंटली एक बिल पास किया है, that is called Aparajita anti-rape bill. क्या है ये बिल, इसमें क्या प्रोविज़न रखी गई हैं, इसको बहुत डिटेल में हम समझेंगे। और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal, जैसा कि आप सबको पता है। और जितने भी बच्चे वेस्ट बंगाल के हैं या West Bengal PCS या West Bengal other state exam की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। तो बढ़ते हैं आगे। इस क्लास की पीडीएफ जो है टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा dr vipan goyal के नाम से। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं। और आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो West Bengal PCS की तैयारी कर रहे होंगे, तो आप हमारा सक्षम, अ, सॉरी संकल्प बैच टू ले सकते हैं। और इसमें शाम को छः बजे से क्लासेस स्टार्ट होंगी सात सितंबर से। एक कोड लगा के आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट अभी चल रहा है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए, वेस्ट बंगाल असेंबली में, असेंबली ने अभी recently Aparajita women and child bill, जिसे West Bengal criminal law and amendment bill 2024 कहते हैं, ये पास किया है। और इस केस में बोला गया है कि अगर let suppose अगर कोई भी रेपिस्ट है और उसने मतलब ऑब्वियसली, अ, सेक्सुअल क्राइम किया है, तो उस केस में उसको डेथ सेंटेंस और डेथ पेनल्टी जो है मिलेगी। अगर उस विमेन की डेथ हो गई है या उसको सीवियर इंजरी है, जैसे ब्रेन डैमेज टाइप कुछ भी इस तरीके से विमेन को होता है, तो उस केस में डेथ पेनल्टी भी मिलेगी। ये जो नया कानून है ये बच्चों को और विमेन को जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। और क्योंकि अभी बहुत सारे जो केसेस हैं, मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग में बताया, सेक्सुअल क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, रिसेंट टाइम में बहुत ज़्यादा केसेस हुए हैं, तो उस चीज़ के लिए ये नया कानून लेके आया गया है। ये Aparajita women and child bill जो नाम रखा गया है, जस्ट एक ट्रिब्यूट है जो अभी रिसेंट केस देखने को मिला कोलकाता में, जो इकतीस साल की ओल्ड ट्रेनी डॉक्टर थी, उनको, अ, रेप और उनका मर्डर किया गया आरजी कर मेडिकल सेंटर एंड हॉस्पिटल में, उनके नाम पे ये बिल रखा गया है। इस बिल में क्या प्रोविजंस है उसके बारे में डिस-, अ, डिस्कस करते हैं। इस बिल में बोला गया है लाइफ सेंटेंस विदाउट पैरोल, मतलब अगर किसी पर्सन को, अ, लाइफ सेंटेंस मिल गया है, उम्र कैद मिल गई है, तो वो पूरी उम्र जो है वो जेल में रहेगा, वो उसको बिल्कुल भी पैरोल नहीं मिलेगा। कहने का मतलब वो बिल्कुल भी बाहर नहीं आ सकता, मतलब पूरी ज़िंदगी उसको वहीं पे जी-, अ, जीनी पड़ेगी। और फाइनेंशियल पेनल्टी भी उसको देखने को मिलेगी, उसको ऊपर फाइनेंशियल पेनल्टी भी लगेगी।
अब डेथ सेंटेंस यानी कि कैपिटल पनिशमेंट भी उन लोगों को मिलेगा अगर उन्होंने किसी विमेन का रेप किया है या विमेन जो है उनको डेथ हो गई है या फिर सेक्सुअल क्राइम मतलब या सीवियर डैमेज हो चुका है, परमानेंट डैमेज हो चुका है, तो उस केस में उस पर्सन को डेथ पेनल्टी मिलेगी। और जो पोक्सो एक्ट है आपका, protection of children from sexual offences act, इसमें भी काफ़ी चेंजेस लेके आए गए हैं जिसमें बच्चों को सेक्सुअल अब्यूज़ से बचाया जाएगा। ये चेंजेस जो हैं अगेन जो माइनर बच्चे हैं उनकी सेफ्टी और उनके राइट्स को भी स्ट्रेंथन करेगा। इसमें Aparajita टास्क फोर्स भी बनाई गई है जिसमें अगर आपको किसी पर्सन को पकड़ लिया गया है तो प्रीलिमिनरी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 21 दिन के अंतर अंतर्गत उसको सजा मिल जानी चाहिए और पूरा जो ट्रायल है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए 30 दिन के अंतर्गत। मेडिकल पर्सनल जो हैं उनको इन्हांस सिक्योरिटी, ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी मिलेगी जहां से जिस रास्ते से वो आते हैं जाते हैं, खास करके फीमेल हेल्थ केयर वर्कर, वहां पे सीसीटीवी कैमराज इंस्टॉल किए जाएंगे और उन रूट्स के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी दी जाएगी और इसके लिए अलग से इन्होंने 120 करोड़ रुपए देने की बात करी है। अगर कोई एसिड अटैक विक्टिम है या एसिड अटैक कॉन्विक्शन जो करी है या किसी पर्सन किसी पर्सन के ऊपर एसिड डाल दिया है तो उस केस में भी उनको लाइफ इंप्रिजनमेंट मिलेगी और पेरोल नहीं मिलेगा। कहने का मतलब आजीवन जो है वो जेल में ही होंगे। रात्रि साथी प्रोविज़न रखने की बात करी गई है जिसमें जो फीमेल वर्कर्स के ड्यूटी आवर्स हैं उसको एक्सटेंड किया गया है सो डैट वो ज़्यादा से ज़्यादा सेफ रहें नाइट शिफ्ट के टाइम पे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं Aparajita bill के अंतर्गत रखी गई हैं। I hope ये क्लास आपको पता लगी होगी और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पे पता लगे होंगे और ऐसी ही वीडियो के लिए और ऐसी ही चीज़ों के लिए आप मेरे से जुड़े रहें। मैं सारे अपडेट्स जो हैं टेलीग्राम चैनल पे डालता रहूंगा dr vipan goyal के नाम से, आप मुझे यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और जो बच्चे west bengal PCS की तैयारी कर रहे हैं वो हमारे बैचेस ले सकते हैं। सबके लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.